हेलो बच्चों, कैसे हो, क्या हाल चाल। आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा अगला topic motional EMF. Motional EMF due to change in area. Area के चेंज होने से इंड्यूस ईएमएफ कैसे आता है, और इसी इंड्यूस ईएमएफ को motional EMF बोल देते हैं क्योंकि ये किसी कंडक्टर के मोशन की वजह से आता है। चलो देखते हैं कैसे क्या होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है CBSE पॉइंट ऑफ व्यू से, NEET और जेई के लिए भी। देखिए motional EMF, तो motional EMF में क्या करना है, हमारे पास एक फ्रेम होता है, ठीक है, यहाँ पे एक रोड होती है, ठीक है, यहाँ मान लीजिए मैग्नेटिक फील्ड है। अब यहाँ से यहाँ तक लेंथ मानते हैं x और इसकी लेंथ मान लेते हैं L, PQ नाम दे दें इसको, ठीक है। अब मान के चलिए ये इधर आ रही है v velocity से, वेलोसिटी कांस्टेंट है, कांस्टेंट वेलोसिटी से रोड इस साइड जा रही है। जब ये रोड इधर जाएगी तो मुझे बताइए ये डिस्टेंस x डिक्रीज होगी, और x अगर डिक्रीज होगा तो ये L तो फिक्स है, एरिया डिक्रीज होगा। तो एरिया के चेंज होने से इंड्यूस ईएमएफ आएगा इस रोड में, और क्योंकि ये लूप क्लोज है तो इंड्यूस करंट भी आएगा। तो इसी इंड्यूस ईएमएफ को motional EMF बोल देते हैं। कैसे क्या होता है वो देखते हैं। देखिए सबसे पहली बात वेलोसिटी कांस्टेंट है, दिख रही है आपको, ठीक है। तो सबसे पहली बात magnetic flux, magnetic flux in the loop at an instant, at an instant जब डिस्टेंस x है तो फ्लक्स कितना है इसके अंदर, तो फ्लक्स क्या होता है बेटा, बी ए। तो बी तो मैग्नेटिक फील्ड है जो कि कांस्टेंट है, ठीक है। एरिया क्या हो गया, एल तो इसकी लेंथ हो गई, एक्स इसका एरिया हो गया, क्लियर है, फ्लक्स बात समझ में आ गई, ठीक है। नाउ इंड्यूस्ड ईएमएफ, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है, minus d phi by d t, ये भी बात ठीक है। Minus d by d t, phi क्या है, बी एल एक्स। तो यहां से अगर हम देखें बी एल बाहर आ जाएगा, d x by d t, clear, ठीक है। D x by D T में माइनस साइन जो था मैं यहां ले लेता हूं, B L V, rate of change of distance, कौन सी डिस्टेंस, ये वाली डिस्टेंस, ये वाली डिस्टेंस जब ये रोड इधर जाएगी तो यहाँ डिक्रीज होगी, और rate of change of distance को क्या बोला, वी, ठीक है, ये वाली वेलोसिटी, क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। तो motional EMF, induce EMF को ही motional EMF बोलते हैं, यही इंड्यूस्ड ईएमएफ है और बेटा यही motional EMF है।
ठीक है ना, due to motion of the rod या चेंज इन एरिया, कुछ भी बोल सकते हैं। ये मेरे पास एक रोड हो गई, क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। तो E equal to B L V मेरे पास फॉर्मूला आ गया। यहाँ पे नोट करने वाली बात ये है कि यहाँ जो बी एल वी है ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। कैसे, ये नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसको प्रूव करने वाले हैं, वहाँ पे वेक्टर फॉर्म पढ़ेंगे, motional EMF due to motion of a rod, वो अलग से पढ़ेंगे हम, वहाँ वेक्टर फॉर्म पढ़ेंगे, वहाँ से क्लियर हो जाएगा ये, ठीक है। अभी फिलहाल आप इतना समझिए बी एल वी तीनों परपेंडिकुलर हैं, अगर दोनों में से कोई भी पैरेलल हो जाता है तो ई क्या हो जाएगा, जीरो। और इंड्यूस ईएमएफ को ही motional emf बोलते हैं। क्या इतनी बात आपको समझ में आ गई, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एरिया चेंज होने से इसके अंदर इंड्यूस ईएमएफ आया, इंड्यूस ईएमएफ आया तो करंट भी आएगा, क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। इसी में एक छोटी सी बात और, क्या भाई, वो देखो, वैसे आपका डेरिवेशन पूरा हो गया, लेकिन अगर मैं कहूं इसके अंदर ये वेलोसिटी अंदर की जगह बाहर हो तो फ्लक्स इतना हो गया, इंड्यूस ईएमएफ क्या होता है, D phi by D T, तो minus D by D T phi क्या था, B L X minus B L D X by D T. पिछले केस में एक्स डिक्रीज हो रहा था, डिक्रीज की वजह से माइनस ले लिया था, अभी तो एक्स जब ये आगे जाएगा तो इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है तो प्लस का, तो माइनस बी एल वी। पहले वाले केस में फ्लक्स डिक्रीज हो रहा था, अभी फ्लक्स क्या हो रहा है, इंक्रीज। तो क्या चीज नोट करने वाली है, नोट करने वाली बात यह है कि अगर फ्लक्स इंक्रीज होता है तो ई नेगेटिव होगा, और फाई अगर डिक्रीज होता है, अभी फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है तो नेगेटिव, फाई डिक्रीज होता है तो ई पॉजिटिव। पीछे ही हमने डिस्कस किया था, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। छोटी सी बात, इंड्यूस ईएमएफ के बारे में पता लग गया, motional emf बोलते हैं। इसी में अब बात आ जाती है भाई करंट के बारे में। तो अगर मैं आपसे बोलूं if R be resistance of rod plus loop, ये वाला लूप, जैसे तीन एंड हो गए इनका रेजिस्टेंस, ठीक है, तो आर रेजिस्टेंस है तो करंट क्या होगा, आई, ईएमएफ बटे में रेजिस्टेंस, अरे V equal to I R, I equal to E by R, ये आ जाएगा। ई क्या था आपके पास, B L V, B L V by R. क्या मेरी बात समझ में आ गई, सिंपल सी बात, ठीक है। कभी कभी हमारे पास इस टाइप की बातें आ जाती हैं, क्या, R resistance of rod, capital R resistance of wires. कौन सी वायर्स? ये वाली। तो इस केस में करंट क्या हो जाएगा? I equal to E upon में आर प्लस आर। कोई खास नहीं फर्क पड़ने वाला। अगर इसका रेजिस्टेंस दे रखा हो तो ये ले लो, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो कुछ भी किसी टाइप से आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों बातें सेम है। अगर टोटल रेजिस्टेंस आ रहा है तो ठीक है, अगर इसका अलग इसका अलग दे रखा है तो दोनों को जोड़ दो, कोई खास बात नहीं है, ठीक है भाई। करंट मुझे समझ में आ गया। अब इसके बाद क्वेश्चन आता है, भाई करंट अगर आ जाता है तो करंट की डायरेक्शन भी होगी, और इंड्यूस ईएमएफ एक टाइप का पोटेंशियल डिफरेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस है तो एक बैटरी की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस कैसे, तो वो देखते हैं जरा। इसके लिए हम लोग पढ़ते हैं सबसे पहले फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। जैसे हम लोगों ने पढ़ा था फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, याद है ना, Fleming left hand rule. First finger magnetic field, current या motion of positive charge, force. वैसे ही राइट हैंड रूल होता है। राइट हैंड रूल में भी तीनों फिंगर को इस टाइप से पकड़ेंगे perpendicular. First finger gives magnetic field, second finger gives direction of induce current. यहाँ पे करंट होता था मोशन ऑफ पॉजिटिव चार्ज, यहाँ इंड्यूस करंट। बात एक है मैग्नेटिक फील्ड, इंड्यूस करंट, और यहाँ पे ये फोर्स देता था लेफ्ट हैंड रूल में, यहाँ ये मोशन देगा, ठीक है ना, मोशन फील्ड इंड्यूस करंट। मेरी बात समझ रहे हो? इस टाइप से बना सकते हैं इसको, क्लियर है ना? इस टाइप से हम लोग बना सकते हैं इसको। फर्स्ट फिंगर ये, ये थंब हो गया, थंब क्या देगा? मोशन, ठीक है, बोलो, मैंने इस टाइप से बनाया इसको। और फर्स्ट फिंगर जो अंदर की तरफ है वो मैग्नेटिक फील्ड और ये इंड्यूस करंट। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? ठीक है ना। फर्स्ट फिंगर मैंने कहाँ ली? इनसाइड, थंब ऊपर, तो थंब क्या देगा? Motion. First finger magnetic field और सेकंड फिंगर इंड्यूस करंट। ऐसे अच्छे समझ में आएगा आपको, ठीक है। फर्स्ट फिंगर मैग्नेटिक फील्ड, ये मोशन, इंड्यूस करंट, क्लियर। तो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, मैं बोल देता हूं क्या। If we stretch the fingers, first two fingers and thumb of right hand in such a way these are perpendicular. First finger gives the direction of magnetic field, thumb gives the direction of motion and second finger gives the direction of induced current. Simple सी बात है, ठीक है। अब इसकी प्रैक्टिस यही हो जाएगी, खास बात नहीं है, ध्यान से देखना। अब करंट का फॉर्मूला मेरे पास आ गया था, करंट किधर जा रहा है वो देखना है हमें। तो ये रोड है, इधर जा रही है, फील्ड अंदर, देखो ध्यान से, ये क्रॉस का मतलब मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड बेटा इनवर्ड, मोशन किधर है? इधर, तो थंब मोशन की तरफ, वेलोसिटी की तरफ, और फर्स्ट फिंगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर, तो ये सेकंड फिंगर कहाँ जा रही है? ऊपर। ऊपर का मतलब करंट कहाँ जा रहा है? ऊपर। तो बेटा करंट ऊपर जा रहा है तो ये ऐसे आएगा। क्या इतनी बात समझ में आ गई? ठीक है। तो इस रोड की मैं बात कर रहा था, इस रोड में आपने देखा करंट कहाँ जा रहा है? ऊपर। तो करंट अगर ऊपर जा रहा है इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज ऊपर जा रहा है और नेगेटिव चार्ज जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो नीचे जा रहे हैं। ठीक है, पॉजिटिव चार्ज अगर ऊपर जा रहा है तो ऊपर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज नीचे इकट्ठा हो जाएगा। अरे हाँ या ना? तो this is plus, this is negative, higher potential, this is lower potential. क्या ये बात समझ में आई? तो साथ साथ हमने दो बातें सीखी, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल का यूज करके मैंने करंट की डायरेक्शन निकाल ली। करंट की डायरेक्शन निकालने के साथ साथ मुझे ये पता लग गया कि हायर पोटेंशियल कहाँ आएगा और लोअर पोटेंशियल कहाँ आएगा। तो क्या चीज क्लियर है? इंड्यूस करंट की डायरेक्शन में ही क्या है ये इंड्यूस्ड करंट। तो बेटा इंड्यूस करंट की डायरेक्शन में आगे चलते हुए पॉजिटिव पोटेंशियल आएगा, हायर पोटेंशियल, मतलब इंड्यूस करंट की डायरेक्शन में हायर पोटेंशियल है। क्लियर है ना? In the direction of induced current there is a point of higher potential. बात समझ में आ गई? आगे क्वेश्चंस करेंगे, क्लियर हो जाएगा अपने आप। इसी की डायरेक्शन में ही आएगा। क्या ये बात समझ में आ गई कि करंट ऊपर जा रहा है तो हायर पोटेंशियल ऊपर की तरफ, नीचे जा रहा है तो नीचे की तरफ। क्लियर? आगे जाए क्वेश्चंस आएंगे, फिलहाल ये बात समझ में आ गई। ठीक है भाई, इंड्यूस करंट मैं निकाल सकता हूँ फ्लेमिंग राइट हैंड रूल का यूज करके। क्लियर? ये बातें समझ में आ गई। अब क्वेश्चन ये आता है कि इंड्यूस करंट का पता लग गया, इंड्यूस करंट के बाद एक current carrying wire, rod wire ही तो है, अगर करंट कैरिंग वायर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो इसके ऊपर क्या आएगा? फोर्स। तो फोर्स भी आना चाहिए, force on rod current carrying. तो करंट कैरिंग वायर को फील्ड में रखा तो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? बी आई एल। अरे हाँ या ना? ठीक है। बी क्या है? मैग्नेटिक फील्ड। आई हमने क्या निकाला था? B L V by R into में एल। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो बेटा फोर्स क्या हो गया? फोर्स हो गया B square L square V by R, force आ गया। अब इस फोर्स की डायरेक्शन निकाल सकते हो, डायरेक्शन ऑफ फोर्स किससे? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है ना। अब तो फोर्स निकालना है तो लेफ्ट हैंड रूल क्या कहता है? मैग्नेटिक फील्ड अंदर, करंट कहाँ जा रहा है? ऊपर, फोर्स कहाँ आया? लेफ्ट में।
ये जो इलेक्ट्रिक फोर्स आया कहाँ आया, लेफ्ट में, ठीक है। Force is opposite to velocity. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? पहला केस मैंने लिया था समझो, इस बार फिर मैंने सेकंड केस में वेलोसिटी को आउटसाइड लिया था, ठीक है ना। अब मैं वेलोसिटी को आउटसाइड लेके चल रहा हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, एक ही बात है, अंदर लो वेलोसिटी, एरिया डिक्रीज होगा, फ्लक्स डिक्रीज होगा, ईएमएफ पॉजिटिव, अभी ईएमएफ नेगेटिव, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला उससे। हम मैग्नीट्यूड लेके चल रहे हैं करंट का। ये जो आई आया था हमारे पास B L V by R, हाँ यहाँ पे मैग्नीट्यूड लिया हमने, ठीक है ना, अदरवाइज नेगेटिव साइन आता, हमने मैग्नीट्यूड लिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। तो फोर्स आया इधर, ठीक है। अब मुझे ये बताओ, कांस्टेंट वेलोसिटी से रोड इधर जा रही है, इसका मतलब क्या हुआ? कांस्टेंट वेलोसिटी से रोड इधर जा रही है, इसका मतलब कोई ना कोई फोर्स है जो इसको स्लोली स्लोली इधर लेके जा रहा है, ठीक है ना। क्योंकि जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड में रोड मूव करेगी, इसके ऊपर फोर्स आएगा लेफ्ट में, इलेक्ट्रिक फोर्स, तो हमें एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, कौन सा? मैकेनिकल फोर्स, जो जस्ट इस फोर्स के बराबर होगा, ताकि नेट फोर्स क्या हो जाए, जीरो। मेरी बात समझ रहे हो? ये मैकेनिकल फोर्स जो होगा वो जस्ट इसके बराबर होना चाहिए, ताकि नेट क्या हो जाए, जीरो, और वेलोसिटी क्या हो जाए, कांस्टेंट। बात समझ में आ रही है ना? क्योंकि जैसे ये मूव करेगा ये फोर्स आ जाएगा, तो इसके बराबर होगा तभी वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। क्लियर? ओके, तो फोर्स की बात समझ में आ गई, ठीक है। अब बात, बात, अब बात आती है पावर। पावर की बात करें तो पावर क्या होती है भाई, आई स्क्वायर आर। आई कितना था हमारे पास, electric current, induce current, B L V by R का स्क्वायर इंटू में रेजिस्टेंस आर ये, तो ये हो गया B square L square V square by R square. एक आर इधर, आर से आर कट गया, तो इसको मैं ऐसे कर दूं B square L square V square by R. This is electric power. अगर मैं बात करूं मैकेनिकल पावर, तो मैकेनिकल फोर्स लगा तो फोर्स इंटू वेलोसिटी क्या होती है, मैकेनिकल पावर। तो मैकेनिकल पावर क्या होगा, फोर्स इंटू वेलोसिटी। तो फोर्स क्या था, B square L square V by R, एक वेलोसिटी से और मल्टीप्लाई कर दो, और v इंटू we क्या होता है आपको पता है, we square. तो इसका मतलब दोनों इक्वेशन क्या आ रही हैं, सेम, ठीक है, मेरी बात समझ पा रहे हो, दोनों इक्वेशन क्या आ रही हैं, सेम। इसका मतलब मैकेनिकल पावर जो है वो इलेक्ट्रिकल पावर के बराबर है। इसका मतलब total work done, total power dissipated as heat, total work done by mechanical force या फिर total mechanical work dissipated as heat. सारी एनर्जी हीट की फॉर्म में लॉस हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपने जितना वर्क किया उतना ही तो अपोज हो रहा है, तो सारा हीट की फॉर्म में लॉस हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। जनरली बुक्स में इसको नाम दे देते हैं energy consideration in motional EMF। कुछ नहीं है, E equal to B L भी समझ में आया, उसके रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दो, आई आ जाएगा। अब एक रोड में करंट फ्लो कर रहा है तो करंट की डायरेक्शन वगैरह मैंने बता दी, फोर्स निकल जाएगा बी आई एल करके, और फोर्स है तो पावर निकल जाएगी। तो एनर्जी कंसिडरेशन कैसे क्या होता है मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, कोई खास बात नहीं है। CBSE पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको आना चाहिए। अब एक एनसीईआरटी का क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा अच्छे से। और वो 2010 में और आई थिंक दो हज़ार, आ, पंद्रह या सोलह में एक बार आ गया था। देखो एनसीईआरटी का है, काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है। सपोज करो मेरे पास इस टाइप से एक फ्रेम है, ठीक है, यहाँ मेरे पास इस टाइप से एक रोड है ये, क्लियर। यहाँ मैग्नेटिक फील्ड डॉट की फॉर्म में है, मतलब आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है। X equal to zero, x equal to B तक फील्ड है और x equal to two B तक ये फैला हुआ है। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई। V वेलोसिटी से ये इधर जा रहा है, क्लियर। मैग्नेटिक फील्ड आपको दिया हुआ है B आउटवर्ड, ओके, ठीक है। अब आपको नाम दे देते हैं के एल एम, रोड का नाम दे देते हैं पी क्यू, ठीक है। Rod P Q moves from K to L to M और M to L to K, मतलब रोड जो थी पी क्यू वो के से एल गई, एल से एम गई, एम से एल वापस आई और यहाँ से यहाँ आई, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। Write expression for magnetic flux, current, force and power and plot corresponding graph. Graph plot करो, मेरी बात समझ में आ गई। कॉरस्पॉन्डिंग ग्राफ प्लॉट करो। तो सबसे पहली बात हम लोग क्या करते हैं, देखो ये रोड थी, यहां से चली यहां से यहां तक, तो जब ये रोड यहां थी तो इसके अंदर कोई फील्ड नहीं है। जब ये रोड यहां से आगे जाएगी तो इसके अंदर नंबर ऑफ लाइंस बढ़ती जाएंगी, यहां से यहां तक। मेरी बात समझ रहे हो? तो जनरल कोई भी डिस्टेंस मान लेंगे बीच में एक्स, ठीक है ना। तो यहाँ से जब यहाँ तक जाएगा तो फ्लक्स बढ़ेगा, ठीक है। तो magnetic flux B L X कब ले लिया, जब एक्स जीरो से बड़ा है, सॉरी हाँ, जब एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी है और बी से छोटी है, एक्स की वैल्यू बी से छोटी है, इससे बड़ी है, ठीक है। फाई की वैल्यू जीरो, सॉरी फाई की वैल्यू बी एल बी हो जाएगी जब एक्स बी के बराबर है या इससे बड़ा है। क्या मेरी बात समझ में आई? जब x की वैल्यू, x कोई भी वेरिएबल जब ये बढ़ेगा या तो b के बराबर हो जाए या b से आगे जाए, क्योंकि जब ये रोड यहाँ तक आ जाएगी फ्लक्स मैक्सिमम, उसके बाद जब रोड आगे जाएगी तो आगे तो फील्ड है ही नहीं, तो जितना है उतना ही रहेगा। तो बी एल बी फ्लक्स की वैल्यू तब तक आएगी जब तक फील्ड चेंज हो रहा है। तो फील्ड यहाँ पे कांस्टेंट हो गया तो यहीं तक फ्लक्स होगा, उसके बाद चेंज नहीं होगा, सिर्फ एरिया बढ़ता जाएगा। मेरी बात समझ रहे हो? यहाँ से यहाँ तक फ्लक्स चेंज होगा, आगे जाओगे तो एरिया बढ़ेगा, फ्लक्स चेंज नहीं होगा, इतना आ जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आई? ठीक है। तो ये तो हो गया मैग्नेटिक फ्लक्स। इसके बाद इंड्यूस्ड ईएमएफ, ईएमएफ की बात करें तो ई, ई का फॉर्मूला क्या होता है, बी एल वी। यहां से यहां तक देखेंगे तो फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है, फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है, फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है तो ईएमएफ नेगेटिव होता है, तो माइनस बी एल वी। मेरी बात समझ में आ गई? एक्स लेस देन बी और E equal to zero, X greater than B. क्यों? क्योंकि जब एक्स बी से ज्यादा होगा तो फ्लक्स कांस्टेंट हो जाएगा, और ई क्या होता है, D phi by D T, और E equal to D phi by D T है तो फ्लक्स क्या है, कांस्टेंट, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो। क्या मेरी बात समझ में आई? कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, जीरो, तो ई जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस साइन का मतलब मैंने पीछे बताया था, अगर फ्लक्स बढ़ेगा तो इंड्यूस नेगेटिव, फ्लक्स अगर डिक्रीज होगा तो ये पॉजिटिव, ठीक है। हम आगे मैग्नीट्यूड लेके चलेंगे। अब बात करते हैं करंट की। तो करंट क्या होता है, ई बाई आर. अगर आर रेजिस्टेंस है रोड का, आर रेजिस्टेंस ऑफ रोड, बाकी का नेग्लिजिबल, ठीक है ना। तो आई क्या हो गया, ई बाई आर, ई क्या हो गया, B L V by R. Magnitude ध्यान रखना, तो नहीं तो नेगेटिव साइन आता। अच्छा, कब? जब एक्स बी से कम है। और आई कब जीरो हो जाएगा, जब एक्स बी से ज़्यादा होगा। क्या मेरी बात समझ भाई? क्योंकि एक्स बी से ज़्यादा होगा तो E M F zero, E M F बटे में रेजिस्टेंस क्या होता है, करंट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? फॉर्मूले आपको पता है, तो फ्लक्स आपको निकालना आता है, फील्ड इंटू एरिया, ठीक है। ई क्या होता है, बी एल वी। तो बी एल वी में आपको क्या पता होना चाहिए, बी एल वी में आपको पता होना चाहिए कि फ्लक्स चेंज होता रहेगा तभी इंड्यूस ईएमएफ आएगा। तो जीरो से बी तक फ्लक्स चेंज हो रहा है तो वहां तक आएगा, उसका फ्लक्स चेंज ही नहीं हो रहा तो कांस्टेंट, कांस्टेंट डिफरेंशिएशन जीरो, इसलिए ई क्या होगा, जीरो। ई जीरो तो करंट भी जीरो, और करंट अगर जीरो है तो फोर्स भी जीरो। क्या मेरी बात समझ में आ गई? ई अगर जीरो है तो बेटा फोर्स भी जीरो, तो फोर्स देखो फोर्स की बात करें तो फोर्स क्या होता है भाई, बी आई एल। तो बी आई, आई क्या है, B L V by R. तो ये हो गया B square L square V by R. किसके लिए, एक्स लेस देन बी। और फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो जब एक्स बी से ज़्यादा है। बात वही आ गई, इतनी बातें समझ में आ गई। अब अगर पावर की बात करें तो पावर होती है बेटा आई स्क्वायर आर। तो आई क्या होता है, बी एल वी बटे आर का स्क्वायर, और ये भी आर, बोलो। तो ये सोल्व करेंगे तो ये हमने B square L square V square by R, और आई का स्क्वायर है, नेगेटिव तो कुछ होना ही नहीं, इसलिए प्लस का रहेगा, ठीक है। कब, जब एक्स बी से छोटा है तो पावर भी जीरो हो जाएगी अगर एक्स बी से बड़ा है। बात समझ में आई, एक्स बी से बड़ा है तो पावर भी क्या हो जाएगी, जीरो। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है भाई। तो ये बेसिक बेसिक एक्सप्रेशन थी, हमें समझ में आ गई कि जब तक फ्लक्स चेंज होना है जीरो से बी या बी से जीरो, उस केस में फ्लक्स भी आएगा, इंड्यूस भी आएगा, करंट भी आएगा, फोर्स भी आएगा और पावर भी आएगी। लेकिन इससे आगे जाके फ्लक्स तो आएगा, बाकी चीजें नहीं आएगी, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई, क्लियर है। इसके बाद हम लोग ग्राफ प्लॉट करते हैं। सुनना ध्यान से, काफी इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा। ग्राफ कैसे बनते हैं वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले फ्लक्स की बात करते हैं, फाई और ये एक्स ले लें, ठीक है। सबसे पहले जीरो से बी फ्लक्स बढ़ रहा था, बोलो, तो x इक्वल टू बी, या सिंपल लिखो ना बी, बी के बाद ये यहां से यहां तक टू बी, और टू बी के बाद दोबारा बी। अरे बोलो, सुनना ध्यान से, जीरो से बी तक गए बढ़ा, बी से टू बी गए कांस्टेंट, और टू बी से दोबारा वापस, टू बी से दोबारा वापस आए तो यहाँ तो आगे जाएंगे ना, डिस्टेंस में बढ़ेंगे, तो टू बी से दोबारा बी पे गए फिर बढ़ा, और उसके बाद दोबारा जब जीरो पे जाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आई? तो इसको क्या लिख सकते हैं, आ, यहाँ पे एल से गए एम, एम से दोबारा एल, और यहाँ पे क्या था बेटा के, समझ में आई बात? और यहाँ दोबारा के आ गया, समझ रहे हो, के एल एम एल के, के से चले जीरो था, एल फिर एम, एम से दोबारा एल, एल से के, फिर जीरो हो गया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो फ्लक्स हम इस टाइप से बना सकते हैं, तो फ्लक्स हमारा इस टाइप से आएगा, फ्लक्स पॉजिटिव कांस्टेंट डिक्रीज, ठीक है। फिर हमारे पास बात आती है इंड्यूस ईएमएफ की, सुनना ध्यान से, इंड्यूस ईएमएफ और ये डिस्टेंस, सुनना ध्यान से। इनिशियली जीरो से बी तक फ्लक्स बढ़ा, फ्लक्स अगर बढ़ता है तो इंड्यूस ईएमएफ नेगेटिव, ठीक है। कहाँ तक? बी तक। बी से लेके फिर टू बी तक जीरो, और टू बी से फिर दोबारा बी तक जीरो। अरे यहाँ से यहाँ तक जीरो, फिर यहाँ से वापस जीरो, वापस के बाद जब जाएगा तो ये फिर से पॉजिटिव होने वाला है। अरे बोलो, ठीक है। और ई क्या था? बी एल वी, माइनस का ये प्लस का। क्या मेरी बात समझ में आई? ठीक है। इंड्यूस ईएमएफ समझ में आ गया। और बी एल वी में वेलोसिटी कांस्टेंट है, बी कांस्टेंट है, एल कांस्टेंट है, तीनों कांस्टेंट है तो फ्लक्स कांस्टेंट है, कांस्टेंट है तो इस टाइप से आ जाएगा। इसके बाद करंट, करंट की अगर मैं बात करूं तो करंट का ग्राफ क्या था? यही आएगा, करंट का ग्राफ यही आने वाला है। क्यों? यहाँ पे बी, ये टू बी, टू बी के बाद फिर बी, तो बटे में रेजिस्टेंस आने वाला, बाकी सब कुछ सेम। तो करंट क्या था? B L V by R, और यहाँ प्लस का B L V by R. Current तो नेगेटिव होता नहीं है, जस्ट डायरेक्शन एजम्पशन के ऊपर है, इधर की पॉजिटिव तो इधर की नेगेटिव, कोई खास बात नहीं है, कर सकते हैं। ऊपर करंट पॉजिटिव क्योंकि डायरेक्शन के ऊपर है, कोई खास बात नहीं। इसके बाद अगर मैं बात करूं फोर्स की, तो बेटा फोर्स में भी वही आने वाला है, क्योंकि फोर्स क्या था? B square L square V by R. तो ये भी वही बात आने वाली है। देखो बी टू बी फिर से बी और फिर वही, तो ये कितना आने वाला है? B square L square V by R. ये माइनस का, यहाँ पे ये प्लस का हो जाएगा, B square L square V by R. बात समझ में आ गई? फॉर्मूले आप लोग पीछे पढ़ चुके हो, प्लस माइनस लगाना है बस, इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। बेसिक बात थी, फ्लक्स जब चेंज होगा तब सारी चीजें आएंगी, फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा तो कुछ भी नहीं आएगा, तो बीच में खाली है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, सुनना ध्यान से भाई, पावर की बात करें तो पावर में क्या आएगा? देखो पावर में आपके पास फॉर्मूला आया था आई स्क्वायर आर, सब कुछ पॉजिटिव, तो सब कुछ पॉजिटिव तो सब पॉजिटिव, बी टू बी फिर से बी और बी के बाद ये फिर पॉजिटिव। तो यहां से क्या देखा, B square L square V square by R, सब पॉजिटिव। पावर में पावर नेगेटिव होनी नहीं, आई स्क्वायर आर, आई का स्क्वायर है, पॉजिटिव नेगेटिव कोई लफड़ा ही नहीं है, समझ गए, इसलिए पावर पॉजिटिव आएगी। अरे भाई पावर क्या थी, आई स्क्वायर आर थी ना, आई क्या हमेशा पॉजिटिव होता है, या नेगेटिव है तो भी स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर के बाद सब पॉजिटिव, इसलिए सब पॉजिटिव होने वाला है। तो CBSE में आया हुआ था, 2010 में आया सबसे पहले, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोबारा भी आ चुका है और इसके ऊपर टुकड़े बन के क्वेश्चन बन जाते हैं। ठीक है, क्या इतनी बात समझ में आई आप लोगों को? देखिए ग्राफ कैसे बनते हैं, मेरे ख्याल से किसी टाइप की कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। ठीक है बेटा, ओके। और देखिए इसके ऊपर एक सवाल, एरिया चेंज होने से motional EMF मतलब इंड्यूस करंट कैसे आता है और इंड्यूस करंट की डायरेक्शन कैसे निकाली वो हमने देखा। सपोज करो आपके पास मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है इनवर्ड। देखो इस क्वेश्चन में जो हमने अभी किया इंड्यूस करंट की डायरेक्शन नहीं निकाली हमने, पूछी नहीं थी हमसे, पूछ ले तो आप आई थिंक निकाल सकते हो। मान लो ये मेरे पास दिया हुआ है दस मीटर, मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है टू टेस्ला, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए एक स्क्वायर लूप है, दो मीटर दो मीटर साइड है और दो मीटर पर सेकंड से इसके अंदर एंटर कर रहा है, ठीक है। फिर बाहर भी निकलेगा, रफली बना देता हूं, बाहर भी निकलेगा, समझ गए ना, निकलेगा बाहर। तो यहां पे आपको बताना है, क्या बताना है, find magnetic flux, find magnetic flux, induced EMF and current if resistance of loop is two ohm। ठीक है, प्लॉट ग्राफ फ्लक्स का डिस्टेंस का और ईएमएफ का डिस्टेंस का, दो ग्राफ पूछे गए आपसे, क्या करें। सबसे पहले देखो दो मीटर पर सेकंड, मतलब इसकी वेलोसिटी दे रखी है दो मीटर पर सेकंड, इसका मतलब क्या हुआ, एक सेकंड में कितना चलेगा, दो मीटर, एक सेकंड में कितना चलेगा, दो मीटर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? एक सेकंड में कितना चलेगा, दो मीटर। ठीक है, तो अगर मैं फ्लक्स की बात करूं तो मैग्नेटिक फ्लक्स जब ये एंटर करेगा तो यहां से यहां तक ये चेंज हो रहा है, तो फ्लक्स चेंज होगा, क्योंकि शुरू में बाहर था, जब ये अंदर जाएगा तो फ्लक्स बढ़ रहा है, फ्लक्स इंक्रीज होगा तो फ्लक्स कितना हुआ, बी तो मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, इनटू में एरिया, एरिया इसके अंदर धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्या मेरी बात समझ रहे हैं? तो जब ये कंप्लीट अंदर होगा मान लो, तो एरिया कितना हो गया, two side two side two two four, area लिख दो, तो बी कितना दो, एरिया कितना दो गुना दो चार, तो एट वेबर। फ्लक्स समझ में आ गया कितना होगा जब ये कंप्लीट इसके अंदर होगा, ठीक है। फ्लक्स के बाद इंड्यूस ईएमएफ, इंड्यूस ईएमएफ क्या होता है, बी एल वी, तो बी कितना दो, एल कितना दो, एल कौन सा, देखो बी एल वी में आपसे मैंने कहा था कि तीनों परपेंडिकुलर, तो बी अंदर, एल कौन सा ले लो ये, और वी इधर, तीनों परपेंडिकुलर हो गए, तो ये भी दो ये भी दो, बोलो, क्या मेरी बात समझ में आ गई? तो ये भी कितना आ गया, E equal to B L V, velocity कितनी है दो, तो एट वोल्ट, ठीक है, इंड्यूस EMF वोल्ट होता है, तो E इक्वल टू कितना आ गया भाई आपके पास, बी एल वी। क्लियर। अच्छा, करंट क्या होगा, करंट क्या होता है ई बाई आर, तो एट बाई टू, आर कितना दे रखा है दो, तो चार एम्पियर। इतनी बात समझ में आ गई, चार एम्पियर का करंट फ्लो करेगा। इसके बाद कोई आपसे पूछे भाई ग्राफ प्लॉट करो, तो देखो फ्लक्स और डिस्टेंस। पहली बात ये है कि फ्लक्स यहाँ बढ़ेगा, एक सेकंड में दो मीटर जाएगा अंदर, और ये सारा दो मीटर है, इसका मतलब फ्लक्स बढ़ेगा एक सेकंड तक। उसके बाद ये पूरा लूप अंदर है और यहाँ तक जाएगा दस मीटर, तो एक सेकंड में दो मीटर चलता है, तो दस मीटर कितने सेकंड में चलेगा, पाँच सेकंड में, दो पाँच दस, एक सेकंड में दो मीटर तो पाँच सेकंड में दस मीटर, इसका मतलब कांस्टेंट रहेगा यहाँ तक पाँच सेकंड, ठीक है भाई। फिर अगली एक सेकंड में टाइम का ग्राफ है ये, सॉरी क्योंकि टाइम के अकॉर्डिंग हो पाएगा फ्लक्स टाइम, तो इस टाइप से ये छठी सेकंड में बाहर आ जाएगा डिक्रीज होके, समझ में आई बात। तो इस टाइप से ग्राफ बन सकता है, दो मीटर पर सेकंड, एक सेकंड में दो मीटर, तो पूरा अंदर आ जाएगा, जब तक अंदर आएगा फ्लक्स बढ़ता रहेगा, फिर कांस्टेंट रहेगा जब तक ये यहाँ टच करेगा, उसके बाद जब बाहर निकलेगा तो डिक्रीज होकर क्या हो जाएगा जीरो, सिक्स सेकंड में। क्या मेरी बात समझ में आ गई? ठीक है, तो फ्लक्स का ग्राफ इस टाइप से बनेगा, बन जाएगा। फ्लक्स के ग्राफ के बाद बात आती है ईएमएफ का ग्राफ। तो बेटा वेलोसिटी तो क्या है, कांस्टेंट, समझ रहे हो, वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट, और वेलोसिटी कांस्टेंट है तो ईएमएफ क्या हो गया, कांस्टेंट। ईएमएफ कितना आया था, बी एल वी एट आया था, तो कितना रहेगा एट, एक सेकंड के लिए। फिर यहां से पांच सेकंड तक जीरो, और पांच से छठी सेकंड में जब ये डिक्रीज हो रहा है तो ये फिर से एट हो जाएगा, बोलो एट वोल्ट। क्लियर। ये हमारे पास ईएमएफ का ग्राफ। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? ठीक है, ग्राफ वही है, जस्ट टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो गया इस बार। क्लियर है ना? ओके, तो इस टाइप के सवाल आ जाए, मान लो जेई वगैरह हम पूछ लेते हैं कभी कभी NEET में, तो हम कर सकते हैं। बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि फ्लक्स अगर चेंज होगा तो इंड्यूस EMF आएगा, इंड्यूस करंट आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई। तो बेसिक बेसिक बातें, एरिया को चेंज करने से इंड्यूस EMF कैसे आता है, इंड्यूस करंट कैसे आता है, कैसे निकालते हैं, समझ में आ गया होगा। इसी टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। एक रोड जब मैग्नेटिक फील्ड में मूव करती है तो उसमें इंड्यूस करंट कैसे आता है, किस डायरेक्शन में आता है और कैसे कैसे numericals बन सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट, वो भी नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। आज का टॉपिक अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.